विपक्ष को सुजाया और वो प्रस्थाव लेकर आए विपक्ष का अविश्वास प्रस्थाव हमारे लिए शूब होता है और मैं आज देख रहा हूँ कि आपने तय कर लिया है कि NDA और BJP 2024 के चुनाओं में पूराने सारे रेकॉर्ड तोड़ करके भव्य विजय के साथ चनता के आशिरवात से वापिस आएंगे कि बीते दिनों इसी सदन्य और हमारे दोनों सदन्य जनविश्वास बिल मेडियेशन बिल डेंटल कमिशन बिल आदिवासियों के लिए जुड़े हुए बिल डिजिटल डाटा प्रोटेक्शन बिल नेशनल डिसर्क फावनिशन बिल कोस्टल एक्वकल्चर से जुड़ा बिल ऐसे कई महत्वपूर बिल यहां पारिती है आने वाला समय टेक्नलोजी ड्रीवन है आज डाटा को एक प्रकार से सेकंड ओईल के रूप में सेकंड गोल्ड के रूप में माना जाता है उस पर कितरी गंभीर चर्चा की ज़रोत थी है लेकिन राजनीती आपके लिए प्राफिकता थी कई ऐसे भी थे जो गाउं के लिए गरीब के लिए दलीद के लिए पिछड़ों के लिए आधिवास्तिक के लिए उनके कल्यान की चर्चा करने के लिए थे उनके भविश्च के साथ जुड़े हुए थे लेकिन इसमें इने कोई रूची नहीं है देश की जनता ने जिस काम के लिए उनको यहां भेजा है उस जनता का भी विश्वास गात किया गया है कि विपक्ष के कुछ दलों के लिए उनके आत्रंस उनके वहवार से उन्होंने सिद्ध कर दिया है कि देश से ज्यादा उनके लिए दल है देश से बड़ा दल है देश से पहले प्रात्विक्ता दल है मैं समझता हूँ आपको गरीब के भूख की चिंता नहीं है सत्ता की भूख यही आपके दिमाग पर सबार है अब विश्वास पर प्रस्ताव पर भी आपने कैसी ठर्टा की अब तो मैं तो देख रहा हूँ शोशल मेडिया मापके दरबारी भी बहुत दूखी है यह हाल है आपका और देख जी देखे मज़ा इस निवेट का कि फिल्डिंग विपक्ष ने और्गनाइज की लेकिन चोके छक्के यहीं से लगे और विपक्ष नो कॉन्फिनेंज मोशन पे नो बॉल नो बल पर ही करता आगे चलता जा रहा है इधर से सेंचुरी हो रहे हैं उधर से नो बॉल हो रहा है अद्धिक जी मैं हमारे विपक्ष के साथियों से यही कहूंगा कि आप तैयर ही करकी क्यों नहीं आते जी तोड़ी मेहनत कीजिए और मैंने पांच सल दिया आपको मेहनत के निकलिए अठारा में कहा था कि तहीस में आप आना जुरूर आना पांच सल भी नहीं कर भाए आप क्या हाल है आप लोगों का है क्या आप दारीद्र है अच गरीब के दिल में अपने सपने पूरा करने का भरोसा पैदा हुआ है आप देश में आप देश में गरीबी तेजी से घट रही है नीती आयोग के रिपोर्ट के अनुसार पिछले पांच साल में साड़े तेरा क्रोड लोग गरीबी से बहार आए है आदर नियर देग्जी आएमेप आएमेप अपने एक वर्किंग पेपर में लिखता है कि भारत ने अती गरीबी को करीब करीब खत्म कर दिया है आएमेप ने भारत के डीबीटी के और और दूसरे हमारे सोशल वैलफेर स्कीम के लिए आएमेप ने इसे कहा है ये लॉजिस्टिकल मार्वल है आदनिय अद्रिक जी डबल्यू एचो ने कहा है आदनिय अद्रिक जी वर्ल हेल्स और नाइजेशन ने कहा है कि जल जीवन मीशन्स के जरिये भारत में चार लाख लोगों की जान बच रही है युनिसेप ने क्या कहा है युनिसेप ने कहा है कि स्वच्च भारत भ्यान के कारा है हर साल गरीबों के पचास हजार रुपिय बच रहे हैं ये लेकिन भारत की इन उप्लब्दियों से भारत की इन उप्लब्दियों से कॉंग्रेस समेथ विपश के कुछ दलों को अविस्वास है पिछले तीन दिन से भी हमारे विपश के साथियों ने जीव भर करके दिक्षनेरी खोल खोल करके जीतने अपशब्द मिलते हैं ले आए जीतने अपशब्दों का उप्योग कर सकते हैं भरपूर पता नहीं कहां कहां सा ले आते और उनके लिए तो सबसे प्रिय नारा क्या है मोदी तेरी कब्र खुदेगी ये इनकी पसंदिदा नारा है लेकिन मेरे लिए मेरे लिए इनकी गालिया ये अपशब्दा ये अलोगतांत्रीक भाशा मैं उसका भी टॉनिक बना देखा कि बिपस्ट के लोगों को एक सिक्रेट बरदान मिला हुआ है हां हां पर सिक्रेट बरदान मिला हुआ है और बरदान ये की ये लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका बलाई ही होगा हम यह क्लेम करते हैं कि हम आने वाले 5 साल में तीसरे टम में हम देश की एकोनोमी को तीसरे पर लाएंगे ते जिम्मेवार विपक्ष क्या करता वो सवाल पूछता सवाल पूछता अच्छा पे बताओ मिर्मुलाजी बताओ कैसे करने वाले हो अच्छा मोदी जी बताओ कैसे करने वाले हो आपका रोल में बताओ ऐसा करते हैं अब ये भी मुझे सिखाना पड़ रहा है 1991 में देश कंगाल होने की स्थिति में था कॉंग्रेश के साथ संकान में आर्थ बवस्ता दुनिया के क्रम में दस ग्यारा बारा इसके बीच में जोले खाती थी जुलती रही थी लेकिन 2014 के बाद भारत ने टॉप पांच में अपनी जगह बना ली कॉंग्रेश के लोगों को लगता होगा कि इसको जादू से लकड़ी से हुआ है लेकिन मैं आज सदर को बताना चाहता हूँ मानियत देक्षिव रिफॉर्म पर्फॉर्म एंड ट्रांस्फॉर्म एक निश्चित आयोजन प्लानिंग और कठोर परिश्रम परिश्रम की पराकाष्ठा और इसी की वज़े से आज देश इस मुकाम पर पहुँचा है और ये प्लानिंग और परिश्रम की निरंतरता बनी रहेगी आवश्रक्ते आनुसार उसमें नए रिफॉर्म होंगे और पर्फॉर्मन्स के लिए पूरी तरह ताकत को लगाया जाएगा और परणाम ये होगी कि हम तीसरे नंबर पर पहुँचके रहेंगे दोहजार अठाइस में आप जब अविश्वास प्रस्ताव लेके आएंगे तब ये देश पहले तीन में होगा ये देश का विश्वास कमिल लाडू में कॉंग्रेस की आखरी बार 1962 में जीत हुई थी 61 वर्सों से तमिल लाडू के लोग कह रहे हैं कॉंग्रेस नो कॉंफिडन्स तमिल लाडू के लोग कह रहे हैं कॉंग्रेस कि पस्चिम बंगाल में उन्हें आखरी बार जीत 1972 में मिली थी पस्चिम बंगाल के लोग 51 सालों से कह रहे हैं कॉंग्रेस कॉंग्रेस उत्तर प्रदेश और बिहार और गुज्राथ कॉंग्रेस आखरी 1985 में जीती थी पिछले 38 वर्थों से वहां के लोगों ने कॉंग्रेस को कहा है त्रिपुरा में उन्हें आखरी बार 1988 में जीत मिली थी 35 वर्थों से त्रिपुरा के लोगों कॉंग्रेस को कह रहे हैं कॉंग्रेस कॉंग्रेस उडिशा में कॉंग्रेस को आखरी बार 1995 में जीत नसीब हुई थी यानि उडिशा में भी 28 वर्थों से कॉंग्रेस को एक ही जवाब दे रहा है उडिशा कह रहा है कॉंग्रेस की आखरी जीत 1988 में हुई थी यहां के लोग भी 25 वर्थों से कह रहे हैं कॉंग्रेस कॉंग्रेस बिल्ली आंदर पजेश और पस्तिम मंगाल में तो एक भी विदायक खाते में नहीं है दूर युद्ध से भागते दूर युद्ध से भागते नाम रखा रणदीर भाग्य चंद की आज तक भाग्य चंद की आज तक सोई है तकदीर आज देखिए इनकी मुस्बत ऐसी है कि खुद को जिंदा रखने के लिए इनको एंडी के काही सहारा लेना पड़ा है ये इंडिया गडबंदन नहीं है ये इंडिया गडबंदन नहीं है एक गबंडिया गडबंदन है ये मैं हर कोई दुला मनना चाहता है सब को प्रधान मंद्री बनना है आज जो हालत इसले में कहना चाहता हूं अभी हालात ऐसे हैं अभी हालात ऐसे हैं इसलिए हाथों में हाथ जहां हालात तो बदले फिर छुरियां भी निकलेगी गमंडिया गटबंदन देश में परिवारबाद की राजलितिकुआ सबसे बड़ा प्रतिमीम है देश के स्वाधिनता से राणियों ने हमारे समिधान निर्माताओं ने हमेशा परिवारबादी राजलितिका विरोध किया था मातमा गांदी सरदार वल्लबाई पटेल बाबा साब आम लेर कर डॉक्टर राजेंदर प्रशाद मौलाना अजात गोपिनाज बोर्डली लोकनाएक जैप्रकास डॉक्टर लोया आप जितले भी नाम देखेंगे सब ने परिवारबाद की खुल कर आलोचना की है क्योंकि परिवारबाद का नुक्षान देश के सामान्यन नागरिक को उठाना पड़ा है परिवारबाद सामान्यन नागरिक के उसके हकों उसके अधिकारों से बन्चित है लंका हनमान ने नहीं जलाई उनके गमंड ने जलाई और ये बिल्कुर सच है आप देखिए जनता जनारदन भी भगवान राम के रूप की है जनता जनारदन भी भगवान राम के रूप की है और इसलिए चार सो से चालिस हो गए अनमान ने नंका नहीं जलाई गमंड ने जलाई और इसलिए चार सो चालिस हो गए चार सो से चालिस हो गए आदनिय अद्धिक जी सच्चाई तो ये है देश की जन्ता ने दो दो बार तीस साल के बार पूर्ण बहुमत की सरकार चुदी लेकिन गरीब का बेटा यहां कैसे बेटा आपको आपको जो हक्ता आप अपनी पारिवारिक पिड़ी मांते थे वो यहां कैसे बेट गए यह चूबन अभी भी आपको परिशान कर रही है आपको सोने नहीं देती है दूबने वाले को तिनके का सहरा ही बहुत दूबने वाले को तिनके का सहारा ही बहुत दिल भल जाए फकत इतना इसारा ही बहुत इतने पर भी आस्मा आस्मा वाला गिरादे बिजलियां कोई बतला दे जरा ये डूपता फिर क्या करे मैं कॉंग्रेस की मुशिबत समझता हूँ बर्सों से एकी फेल प्रोड़क्ट उसको बार बार लॉंच करते हैं हर बार लॉंचिंग फेल हो जाते हैं देश की जनता भी कह रही है ये है लूट की दुकान जूट का बाजार इसमें नफरत है गोटाले हैं तुष्टी करण है मन काले हैं परिवारबात की आग के दसकों से देश हवाले हैं और तुम्हारी दुकान ने अमर्जंसी बेची है बटवारा बेचा है शीखों पर अत्या चार बेचा है जूट कितना सारा बेचा है इतिहास बेचा है उरी के सच के प्रमाण बेचा है शर्म करो नप्रक्की तुकानवालो तुमने सेना का स्वाभिमान बेचा है मडिपूर में अदालत का एक फैसला आया अब अदालतों में क्या हो रहा है वह हम जानते हैं और उसके पक्ष्विपक्ष में जो परिस्तित्या बनी हिंसा का दोर शुरू हो गए और उसमें बहुत परिवारों को मुश्किल हुए अनेक दोने अपने स्वजन भी खोई महिलाओं के साथ गंबीर अपराद हुआ और यह अपराद अक्षम में है और दोश्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है और में देश के सभी नागरिकों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि जिस प्रकार चे प्रयास चल रहे हैं निकट भविश में सांती का सुरत जुरूर हुगेगा बनिपूर फिर एक बार नए आत्मी स्वास के साथ आगे पड़ेगा मैं बनिपूर के लोगों से भी आगरपूर को कहना चाहता हूं वहां की माताओं बेहनों बेटियों से कहना चाहता हूं देश आपके साथ है यह सदन आपके साथ है हम सब मिल करके कोई यह हो या न हो हम सब मिल करके इस चनौती का समाधा निका लेंगे वहां फिर से सांती की स्थापना होगी मैं मनिपूर के लोगों को विश्वाद दिलाता हूं कि मनिपूर फिर विकास की रहा पर तेज घरती से आगे बढ़े उसमें कोई प्रयांसों में कोर कसर नहीं रहेगी यह वह लोग जिनोंने मा भारती के तीन तीन टुकडे कर दिये जब मा भारती की गुलामी की जंजिरों से मुक्त कराना था जब मा भारती की जंजिरों को तोड़ना था बेडियों को काटना था तब इन लोगों ने मा भारती की बुझाए कार दी मा भारती के तीन तीन टुकडे कर दिये और यह लोग किस मूझ से अथा बोलेगी हिंबच करते अधिनिय अधिर जी यह वो लोग हैं जिस बंदे मात्रम गीत ने देश के लिए मन मिटने की प्रेणा दे थी हिंदुस्तान के हर कौने में बंदे मात्रम चेतना का स्वर बन गया था तुस्ती करन की राजनिति के चलते हैं उन्होंने मा भारत के ही टुकडे किये तना नहीं बंदे मात्रम गीत के भी टुकडे कर दिये लोग यह वो लोग हैं मानले अधिक जी जो भारत तेज़े टुकडे होंगे यह गैंग यह नाराव लगाने वाले लोग इनको बढ़ावा देने के लिए उनका प्रोथान करने के लिए पहुंच जाते हैं मनिपूर के समस्याओं को ऐसे प्रसूत किये जा रहा है जैसे बीते कुछ समय में ही वहाँ यह परिस्तिती पैसा खुई है करना मिद्भे ने विस्तार से बताया है समस्या क्या है कैसे हुआ है लेकिन मैं आज मड़ी गंबीरता से कहना चाहता हूँ नौर्थ इसकी इन समस्याओं की कोई जन्यनी है तो जन्यनी एक मात्र कॉंग्रेस है नौर्थ इसके लोग इसके लिए जिम्मेवार नहीं है इनकी ये राजनीती जिम्मेवार प्रकार से साउतिस देश्या का विकास हो रहा है जिस प्रकार से आश्यान देशों में का महत्व बढ़ रहा है वो दीन दुर नहीं होगा हमारे इस्ट की प्रकादी के साथ साथ नौर्थ इस वैश्विक दुरस्टी से सेंटर पॉइंट बनने वाला हर भारती विश्वा से भरा हुआ है आधनिय द्यक्जी आज का भारत न दबाओं में आता है न दबाओं को मानता है आज का भारत न जुकता है आज का भारत न रुकता है उस सम्रुद्ध विरासत विश्वास लेकर के संकल्प लेकर के चली है और यही कारण है जब देश का सामान ने मानवी देश पर विश्वास करने लगता है तो दुनिया को भी हिंदुस्तान पर विश्वास करने के लिए प्रेडित आज जो दु भारत के लोगों का खुद पर विश्वात बढ़ा जो नीव आज मजबूती के साथ आगे बढ़े हैं उस नीव की ताकत है कि 2047 में हिंदुस्तान विख्षित हिंदुस्तान होगा भारत विख्षित भारत होगा जात्यों और ये देश वाच्यों के परिश्रम से होगा देश देश वाच्यों के संकल्प से होगा देश वाच्यों की सामोहिक शक्ति के दवगा देश वाच्यों की अखंड एक नाच्ट पुर्शार्ट में होने वाला है कि मेरा भी स्वाच्यों